Hello everyone, welcome to Taran Sir Classes. आज आपके लिए लेकर आऊँ क्लास एट की book It So Happens chapter number three the selfish giant की कुछ बड़े इंपॉर्टेंट multiple choice questions. और जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अपनी इंस्टाग्राम आईडी भी मेंशन की है, तो अगर आप चाहें मुझे इंस्टाग्राम आईडी पर भी फॉलो कर सकते हैं। और इस वीडियो में डिस्कस करूँगा multiple choice questions with notes. So question one देखिए, at what time of the day did the children play in the giant's garden. आपको ये बताना है कि किस वक्त, दिन के किस वक्त जो है बच्चे उस जायंट के गार्डन में खेला करते थे। तो ऑप्शन आपके सामने है in the evening, in the afternoon, और थर्ड ऑप्शन है in the morning, last option है लेट इवनिंग। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है इन द आफ्टरनून। एक्चुअल में ये वो वक्त होता था जब वो स्कूल से वापस आया करते थे और उसके बाद उस जायंट के गार्डन में चले जाते थे। तो बच्चों ये भी कहूँगा इस वीडियो की ऑलरेडी एनसीईआरटी एक्सप्लेनेशन या इस चैप्टर की एनसीईआरटी एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी दे चुका हूँ और आपको उस वीडियो का लिंक मिलेगा इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स को विजिट भी जरूर करना है ताकि आप वो भी देख सकें कि क्या है उस पूरी की पूरी स्टोरी में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू के लिए। How many peach trees were there in the giant's garden? Giant के गार्डन में कितने पीच ट्रीज थे? तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर, तो यस ऑफ कोर्स यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है twelve, option C correct answer है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Children stop their game to listen, यानी बच्चे अपना गेम रोक देते थे किस चीज़ को सुनने के लिए? The breeze, हवा को, the singing of the birds, the singing of the musicians और the song of the giant, या लास्ट ऑप्शन है the song of the giant. तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर हम कहेंगे बच्चे जब खेला करते थे और एकदम से वो सुनते थे बर्ड्स को सिंगिंग करते हुए, तो वो अपनी एक्टिविटी को रोक देते थे और सिर्फ वो बर्ड्स की सिंगिंग को सुना करते थे। तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। Which of the following seasons did bear the rich fruit? इनमें से कौन सा ऐसा सीजन था जब फ्रूट पक जाते थे? तो ऑप्शन आपके सामने है स्प्रिंग, रेनी, ऑटम या फिर विंटर। तो यहाँ पर हम कहेंगे जो राइट आंसर है वो है ऑटम सीजन। ऑटम सीजन क्या होता है? जब पतझड़ का वक्त होता है उस टाइम क्या होता है कि सारे के सारे फ्रूट जो है इस सीजन में पक जाते हैं ऑटम सीजन में। और आपने बहुत सारी पोइट्री में देखा भी होगा, क्योंकि ये एक पोएम जो पोइट्री होती है या ऐसी बहुत सारी स्टोरीज होती हैं, अगर वो इंग्लिश पोइट्स ने, इंग्लिश राइटर ने लिखी हैं तो कहीं ना कहीं उनका जो एटमॉस्फेयर है वो वहाँ उन्होंने इन्वायरमेंट मेंशन किया होता है। इंडिया के अंदर तो आपने देखा होगा अभी ऑटम सीजन में तो बहुत देरी है, लेकिन कुछ फ्रूट तो हमारे यहाँ पकने वाले होंगे। लेकिन ये उस फ्रूट की बात की गई है जो सेकंड टाइम में आते हैं। कई बार क्या होता है एक पेड़ जो है साल में दो बार फल देता है, तो यहाँ पर ऑटम सीजन का इसलिए मेंशन किया गया है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए।
How long did the selfish giant spend in his friend's house, यानी कितना वक्त उसने अपने दोस्त के घर बिताया था। तो यहाँ पर ऑप्शन आपके सामने है for five years, six years, seven years या फिर फोर इयर्स। तो एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो उसने अपने दोस्त के घर जो है बिताए थे सेवन ईयर्स। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, why could the children not play on road, बच्चे रोड पे क्यों नहीं खेल सकते थे? तो ऑप्शन आपके सामने है because the road was very risky, the road was dusty, the road was very clean, the road was very white. तो यहाँ पर जो एग्जैक्ट आंसर है वो क्या है कि रोड बहुत डस्टी भी थी, लेकिन इसी क्वेश्चन को अगर सेकंड ऑप्शन में भी दे दिया जाए तो दूसरा ऑप्शन आप दे सकते हैं कि, uh, it was full of stones, ये भी वन ऑफ the reason हो सकता है। तो दोनों ही ऑप्शन मैंने एक्सप्लेनेशन में आपको दे दिए हैं कि डस्टी भी थी और फुल ऑफ स्टोन्स थी। अब चलते हैं क्वेश्चन सेवन के लिए, why did the birds not care to sing in the giant's garden. ऐसा क्या रीज़-, क्या रीज़न है कि बर्ड्स जो है वो जायंट के गार्डन में नहीं गाते थे? तो ऑप्शन आपके सामने है because there was spring season, because there was no flowers, there were no flowers, और because they were scared of the giant, और because, uh, there were no children. तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो क्या होना चाहिए कि बर्ड्स क्यों नहीं गाना चाहते? तो इसका एक ही रीज़न है क्योंकि वहाँ पर बच्चों ने आना छोड़ दिया था। तो इसका मतलब क्या है कि बच्चों की वजह से ही उस गार्डन में रौनक रहती थी, लेकिन जब बच्चों ने आना छोड़ा तो उस गार्डन में स्प्रिंग सीजन भी आना बंद हो चुका था, सिर्फ और सिर्फ विंटर्स रहती थी वहाँ पर। अब चलते हैं क्वेश्चन एट के लिए, who were the only people happy in the giant's garden. अब जब बच्चों ने आना बंद कर दिया तो ऐसे कौन से लोग थे जो जायंट के गार्डन में खुश थे? उस जायंट के friends, the snow and the frost, the snow and the water, the snow and the birds. तो यहाँ पर एग्जैक्ट आंसर है the snow and the frost. ये दो लोग थे जो बहुत खुश थे कि चलो ठीक है, अच्छी बात है, कोई नहीं आता यहाँ पर, सर्दी और, अ, जो स्नो यानी बर्फ़ जो है और फ्रोस्ट जो वाइट वाइट, अ, बूंदें होती हैं पानी की जो जम जाती हैं, वो सब के सब बहुत खुश हो गए थे। अ, क्वेश्चन नंबर नाइन है, whom did the frost and snow invite to spend some time with them in giant's garden. अब इन लोगों ने किसको इनवाइट किया कि आ जाओ भाई तुम भी और जायंट के गार्डन में कुछ टाइम स्पेंड करो। तो ऑप्शन आपके सामने है the south wind, the north wind, the hills, the clouds. Last option है क्लाउड्स। तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा? यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे यहाँ पर इन्होंने नॉर्थ विंड को इनवाइट किया क्योंकि नॉर्थ विंड बहुत ठंडी हवा होती है कि तुम भी आ जाओ इस गार्डन में। Uh, there is a delightful, delightful spot, who said this. अब ये किसने कहा? एक डिलाइटफुल स्पॉट है, ये किसने कहा था? तो ऑप्शन आपके सामने है the south wind, the north wind, the hills and the clouds. तो यहाँ पर हम कहेंगे ये बात कही थी नॉर्थ विंड ने कि एक बड़ा अच्छा स्पॉट है, स्थान है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन के लिए, who rattles on the roof of the castle till he broke most of the slates.
रेटल्स का मतलब क्या होता है? नॉइज करना छत के ऊपर, उस कासल की छत पे, और कुछ स्लेट को भी तोड़ दिया। तो ये किसने किया था ऐसा? तो यहाँ पर जो ऑप्शंस आपके सामने गिवन है उसके अकॉर्डिंग हम कहेंगे जो राइट आंसर है वो है of course option C, hails ने किया था। हेल्स क्या होते हैं? जब ओले गिरने शुरू हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, who would dress in grey and whose breath was ice. ये किसकी डिस्क्रिप्शन यहाँ गिवन है कि जिसकी ड्रेस ग्रे कलर की थी और ब्रेथ जो है बहुत ठंडी थी। तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर हम कह सकते हैं जो करेक्ट आंसर है जिसकी डिस्क्रिप्शन है वो है हेल्स, ऑप्शन सी फिर से हम कहेंगे यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन के लिए। The selfish giant would sit and look out at his cold, और साथ में ये ब्लैंक है, इस ब्लैंक को आपको फिल करना है। कोल्ड तो था ही, लेकिन वो ऐसा गार्डन था और इस ब्लैंक को फिल करेंगे green garden, white garden, big garden, या फिर लास्ट ऑप्शन आपके सामने जो है वो स्मॉल गार्डन है। तो यहाँ पर जो एग्जैक्ट आंसर है इस ब्लैंक पे आएगा वो वाइट गार्डन है। तो वाइट का मतलब क्या होता है कि जहाँ पर हर जगह स्नोफॉल की वजह से वाइटनेस ही नज़र आ रही थी, इवन पत्तों के ऊपर भी फ्रोस्ट जम चुकी थी, तो इसलिए उसे वाइट गार्डन भी बोला गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, what sort of lovely music was heard by the selfish giant one morning. यानी एक सुबह जायंट ने किस तरह का सुना था म्यूजिक जो है बहुत सुंदर था, या तो किंग्स के म्यूजिशियंस थे, या हवा की साउंड थी, या फिर sweet sound of falling rain, या फिर लास्ट ऑप्शन है the sound of linnet singing, या एक बर्ड जो है वो गा रहा था। तो यहाँ पर जो राइट आंसर वो क्या है? यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है, ये एक लिनेट बर्ड जो है वो गा रहा था। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के लिए। From where had the children enter the garden, कहाँ से वो बच्चे उस जायंट के गार्डन में एंटर करते हैं? तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर, तो यहाँ पर जो राइट आंसर होना चाहिए वो गार्डन के गेट से तो नहीं, ना ही वो वॉल चढ़ के गए थे और ना ही सीढ़ी का सहारा लिया, तो ऑप्शन सी यहाँ पर बचता है, through the small opening in the wall. Option C यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के लिए। How did the giant react on seeing a little boy standing under a tree who could not climb up it? एक छोटे से बच्चे को देखा जब जायंट ने, तो वो उस जायंट का रिएक्शन क्या था जब उस, उसने उस बच्चे को उस पेड़ के नीचे खड़े हुए देखा? He became very angry, he became, uh, बहुत गुस्से में आ चुका था, या he was very happy, या बहुत खुश था, और his heart became rude, या उसका जो हार्ट है वो बहुत रूड हो गया, निर्दयी हो गया, या फिर लास्ट ऑप्शन है his heart melted, या उसका, उसको तरस आ गया उस बच्चे पर। तो यहाँ पर हम कहेंगे जो राइट आंसर ऑप्शन डी है उसको उस बच्चे पर तरस आ जाता है। Why could the little boy not run while the giant had come near him? ऐसा क्या रीज़न था कि वो बच्चा भाग नहीं पाया जबकि जायंट उसके बहुत पास आ चुका था?
तो यहाँ पर क्या रीज़न हो सकता है कि उसे जायंट से डर नहीं लगता था, या वो बहुत शर्मीला था, या उसकी आईज जो हैं वो आंसुओं से भरी हुई थी, या फिर he did not hear the giant coming. तो यहाँ पर जो एग्जैक्ट आंसर वो ऑप्शन सी ही है। एक्चुअल में उसने उस जायंट को नहीं देखा क्योंकि उसकी आँखें जो हैं आंसुओं से भरी हुई थी। और क्वेश्चन नंबर 18 है, when were the people going to the market. अब यहाँ पर लोगों के मार्केट में जाने का टाइम बता गया, बताया गया, तो क्या आंसर होना चाहिए यहाँ पर? और ये वो वक्त था जब लोगों ने देखा कि जायंट के गार्डन में बच्चे भी खेल रहे हैं। तो यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन बी 12 पी एम, यानी दोपहर को 12 ओ क्लॉक का टाइम है। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, Though the children were playing in the uh, in the giant's garden or in the garden, but the giant was not happy. Why? अब बच्चे भी खेल रहे हैं लेकिन फिर भी जायंट खुश नहीं है, ऐसा किस लिए? तो फर्स्ट ऑप्शन है because he wanted to scold the, वो बच्चों को डांटना चाहता है, या उनको वो देखना चाहता था खेलते हुए, या because he wanted to see the tiny boy, वो छोटे बच्चे को देखना चाहता था जिससे वो पहली बार मिला था, और because the winter was still there in his garden. तो एक्चुअल जो रीज़न है वो यही है ऑप्शन सी, उसको सब बच्चों में वो छोटा बच्चा नज़र नहीं आ रहा था जिसको वो अपना दोस्त मान चुका था और वो उसको दिखाई नहीं देता था। अब चलते हैं क्वेश्चन 20 के लिए। In the farthest corner of the garden was a tree quite covered with dash blossoms. Blossoms क्या होते हैं? फ्लावर्स। तो किस तरह के फ्लावर्स थे वो? येलो, वाइट, पर्पल या फिर रेड। तो लास्ट ऑप्शन रेड है, तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा? तो एक कॉर्नर में जो फ्लावर्स थे वो वाइट कलर्स के वहाँ पर थे, तो ऑप्शन बी करेक्ट है। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 के लिए। Which statement is true about the tree under which the little boy was standing. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट उस पेड़ को लेकर बिल्कुल सही है जिसके नीचे वो बच्चा खड़ा हुआ था? इट्स ब्रांचेस वर गोल्डन और its branches were yellow, its branches were green, its branches were white. तो यहाँ पर उसकी ब्रांचेस के बारे में बताना है किस कलर की थी। येस ऑफ कोर्स यहाँ राइट आंसर ऑप्शन ए है कि उसकी जो डालियाँ हैं वो गोल्डन कलर की थी। क्वेश्चन नंबर 22 है, why did the giant get angry on seeing the tiny boy in one of the corners of the garden. उसने उस बच्चे को जब देखा तो उसको जायंट को उस छोटे बच्चे को देखकर ही गुस्सा आ गया। ऐसा क्यों? बिकॉज ऑन his hands, उसके हाथों पर क्या थे? The prints of the nails. Nails क्या होते हैं वैसे? नाखून भी हो सकते हैं या कोई कील के जो निशान है वो भी हो सकते हैं, किसी ने हल्की हल्की जो सुई या पिन चुभा दी हो। और because there were the prints of the nails on his feet, या फिर हम कहें because he was laughing on seeing the giant, या उसने जायंट को देखकर हंसना शुरू कर दिया था, या फिर कहें बोथ ए एंड बी यहाँ पर राइट है। तो यहाँ पर हम कहेंगे जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए डी, जिसमें दोनों ही आ जाएंगे क्योंकि उसके हाथों पर भी और उसके पैरों पर भी उस कील के निशान थे या नाखून के भी आप कह सकते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 के लिए। The giant was lying under the tree covered with. अब जायंट जब उस, उन बच्चों ने देखा तो जायंट लेटा हुआ था उस पेड़ के नीचे, और किस तरह के फ्लावर्स उसके ऊपर थे? येलो, वाइट, पर्पल या फिर लास्ट ऑप्शन फिर से रेड है। तो यहाँ हम कहेंगे जो राइट आंसर है वो क्या है?
Of course the correct answer is option B, white colour के फ्लावर्स थे। तो बच्चों यहाँ पर इस वीडियो को यहीं स्टॉप करूँगा। I hope so these questions will definitely help you lot. और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप चाहते हैं आपको और भी वीडियोस के लिंक्स मिलें और अपडेटेड लिंक्स मिलें। और अगर आपकी और भी किसी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम है तो आप ज़रूर बताइए, चाहे वो एसएसटी है या इवन साइंस के एमसीक्यूज़ की आपको रिक्वायरमेंट है, आप ज़रूर बताइएगा। I will definitely provide you. So thank you very much and have very nice day.